Hello friends, Kiran The Knitter पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, इस स्वेटर का मैंने जो पैटर्न है और आर्म होल कटिंग है या नेक की कटिंग है, इसका वीडियो पहले ही अपलोड कर दिया है। और इसका देखिए जो बॉर्डर बनाने का है, आर्म होल बॉर्डर बनाने का भी अलग से वीडियो अपलोड किया है। तो दोनों वीडियो का लिंक जो है वो मैं लास्ट में दे दूँगी अगर आपको देखना हो। तो इस वीडियो में फ्रेंड्स हम बात करेंगे इसकी नेक की, जो ये नेक का बॉर्डर है ये बनाएंगे। तो फ्रेंड्स इसमें मैंने डबल बॉर्डर बनाया है, ये बहुत बढ़िया रहता है और इसकी लुक बहुत सुंदर आती है। आप बड़े स्वेटर में भी बना सकते हैं Round Neck का ये डबल बॉर्डर, और बच्चों के स्वेटर में तो ये बहुत ही सुंदर आता है और बहुत इजी रहता है बच्चों को पहनाने में। अगर आप दूसरा नेक बनाएंगे तो कई बार वो टाइट आ जाता है तो पहनाने में मुश्किल रहती है Round Neck का। तो बच्चों को आप हमेशा ये वाला ही बनाएं, ये बढ़िया रहता है। तो फ्रेंड्स मैंने आगे स्टेप बाय स्टेप बताया है कि इसको आप कैसे बनाएंगे, बहुत ईजी होता है और जल्दी जल्दी बन जाता है। तो फ्रेंड्स चलिए बुनना सीखते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, इसकी बैक साइड के जो हैं ये तीस फंदे बचे हुए हैं, इनको ऐसे ही रहने देंगे। तो हमें इसमें चाहिए होगा ये सर्कुलर नीडल। अगर आपके पास ऐसे वाले नीडल्स नहीं हैं तो आप चार सिलाइयाँ डबल पॉइंटेड, ये देखिए इधर से भी खुली हो जो इधर से भी खुली हो, आपको चार सिलाइयाँ चाहिए होंगी। ये एक लगी हुई है, एक यहाँ तक फंदे उठेंगे, दूसरी से यहाँ पे होंगे और तीसरी ये होगी, और चौथी सिलाई से हम इसको बुनेंगे। तो मैं इसमें ये वाली सर्कुलर नीडल से ये बना रही हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ऐसे देखिए, ये इधर वाला फ्रंट साइड है, ये यानी कि आधा आधा फ्रंट साइड साइड का इसका हाफ बना लेंगे। ये मैंने छः या सात फंदे घटाए थे, तो यहाँ पे इसका लगभग हाफ बनता है। देखिए यहाँ इसका हाफ कर लेंगे, देखिए ऐसे। यहाँ से आपने नीचे स्ट्रेट फंदे घटा रखे हैं, उसका ये हाफ करते हुए इस गले का ये हाफ हो जाएगा। हाफ करने के बाद यहाँ से फ्रेंड्स हम फंदे उठाने शुरू करेंगे और यहाँ आधे तक 45 या 50 यानी कि 50 फंदे या 45 फंदे उठा लेंगे। फिर आगे ऐसे ही 45 या 50 फंदे उठा लेंगे, यानी कि टोटल फंदा हमारा 195 ऐसे होना चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं फंदे उठाना। देखिए फ्रेंड्स यहाँ से अटैच कर रहा है, रखा है हमने धागा, ये शोल्डर का जोड़ है, ये देखिए जॉइंट है, जॉइंट से ही पहला फंदा उठाएंगे यहाँ पे, देखिए ऐसे।
ऐसे जॉइंट पे मैंने पहला फंदा उठा लिया है, अब इधर को हम फंदे उठाते जाएंगे थोड़ी थोड़ी दूरी पे। इसमें ज़्यादा हमें क्लोज फंदे उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये हम दूसरे वाला बॉर्डर बनाने जा रहे हैं। तो यहाँ पे थोड़ी थोड़ी दूरी पे भी उठाएंगे तो हमारे 45 या 50 तक यहाँ तक फंदे उठ जाएंगे। तो ऐसे देखिए करते हुए आप इसमें फंदे उठाते जाइए। जब मैं यहाँ तक आधे फंदे उठा लूँगी यहाँ तक, फिर मैं आपको बताऊँगी कि यहाँ तक मैंने कितने फंदे उठाए हैं। तो ऐसे ही गोलाई वाली शेप में इजीली फंदे उठ जाते हैं। ये वूल बहुत सॉफ्ट है, इसमें और भी इजीली फंदे उठ जाते हैं। देखिए ऐसे ऐसे उठाते जाइए। ये मैं उठाती हूँ फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ से शुरू करते हुए, यहाँ शोल्डर के जोड़ से शुरू करते हुए यहाँ तक हाफ तक मैंने यहाँ तक पचास फंदे उठा लिए हैं। अब यहाँ से स्टार्ट करते हुए इधर तक आप इस शोल्डर के जॉइंट तक, देखिए ये है जॉइंट इसका, यहाँ तक ये गोलाई में पचास फंदे और उठा लीजिए। मैं भी उठा लेती हूँ। देखिए ये बहुत इजी है, आराम से उठ रहे हैं इसमें क्योंकि सॉफ्ट सा है ये। तो चलिए मैं कर लेती हूँ फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ से भी फंदे उठा लिए हैं। ये मैं अभी आपको तार पे ये सारे फंदे कर दिए ताकि आपको ये गोलाई अच्छी तरह से दिखाई दे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें ये फंदे उठा लिए हैं। यहाँ पे मैंने मिडल में जो हाफ किया था तो यहाँ पे ये निशान रखा हुआ है ताकि हमें फंदे गिनने में इजी रहे। तो यहाँ से लेके यहाँ तक पचास फंदे, यहाँ से लेके यहाँ तक फिर से पचास फंदे, टोटल ये गुलाई में यहाँ तक ये मैंने सौ फंदा उठा लिए है और पीछे के हमारे तीस फंदे हैं। तो यहाँ एक यहाँ इसको जोड़ने के लिए और एक यहाँ फंदा उठाएंगे। तो चलिए ये कर लेते हैं हम। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे शोल्डर के जॉइंट तक मैंने ये फंदे उठा लिए हैं। अब ये बैक साइड हम स्टार्ट करने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए एक इसको जोड़ने के लिए आपस में एक फंदा यहाँ उठा लेंगे। ये हम उठाते हैं ताकि यहाँ पे छेद ना आ जाए। जब यहाँ पे काफ़ी गैप सा दिखता है तो फिर दिक्कत आती है और यहाँ पे इसीलिए बैक साइड में हम एक फंदा और उठा लेते हैं। तो फ्रेंड्स अब यहाँ से स्टार्ट कर देते हैं हम बॉर्डर बनाना, क्योंकि आगे पास हमारे पास फंदे हैं। तो यहाँ से हम सीधा फंदा बुनते हुए बॉर्डर स्टार्ट करते हैं अपना। फर्स्ट रो बोल लीजिए इसको, फर्स्ट रो यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। ये मैं यहाँ पे मार्कर रख लेती हूँ ताकि हमें याद रहे कि यहाँ से हमने स्टार्ट किया था। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से हमारी फर्स्ट रो स्टार्ट होने जा रही है, तो यहाँ हम मार्कर रख लेते हैं कि यहाँ से हमें फिर पता रहेगा कि हमने यहाँ पे स्टार्ट किया। यहीं पे आके हमारा जब ख़त्म होगा बॉर्डर तो यहीं पे हम ख़त्म करेंगे। सीधे फंदे से शुरू कर लेते हैं। ये देखिए एक सीधा एक उल्टे का बॉर्डर है ये जो हमने नीचे के बॉर्डर बनाए हैं। तो ये मैं जितने तीस फंदे हैं फ्रेंड्स ये मैं बुन लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ और एक बार टोटल फंदे भी आपको बताऊँगी। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बैक साइड के तीस फंदे मैंने बुन लिए हैं। अब यहाँ पे ये देखिए, यहाँ से भी जोड़ने के लिए हमें एक फंदा उठाना पड़ेगा। जैसे हम बैक साइड में हर बार ही उठाते हैं दोनों साइडों से इनको आपस में जोड़ने के लिए। तो ऐसे एक फंदे हम फंदा यहाँ उठा लेंगे। देखिए ऐसे। अब फ्रेंड्स बैक साइड में हमारे थर्टी टू फंदे यानी कि बत्तीस फंदे बैक साइड में हो गए हैं। यहाँ पे पचास इधर वाली साइड में, पचास इधर वाली साइड में, यानी कि ये आगे का गोलाई में सौ फंदा है और बत्तीस फंदे हमारे पिछली साइड के हैं। मैं अभी आपको दिखाती हूँ ज़रा। देखिए फ्रेंड्स, ये मैं आपको पूरी गोलाई दिखा रही हूँ। इन नीडल्स का यही फ़ायदा होता है कि इसमें हम ऐसे दिखा सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए पचास फंदे इधर, पचास इधर, यानी कि सौ, और पीछे के बत्तीस फंदे। तो टोटल फंदे, ये टोटल गोलाई में जो फंदे हैं एक सौ बत्तीस फंदे मेरे पास हो गए हैं। तो यहाँ से देखिए मैंने मार्कर रखा है, यहाँ से हमारी फ़र्स्ट रो स्टार्ट हो गई है। फ़र्स्ट रो इसीलिए पीछे से स्टार्ट हो जाती है क्योंकि यहाँ पर हमारे फंदे पड़े होते हैं, हमें फंदे उठाने नहीं हैं, तो इसीलिए यहाँ से पहली सिलाई स्टार्ट हो चुकी है। तो अब यहाँ के इधर को आते हुए हम बुनते जाएंगे। थोड़ा सा मैं और दिखाती हूँ, फिर बहुत इजी है ये बुनना। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बैक साइड का फंदा हमने सीधा बुना है, तो यहाँ से हम आगे फिर से स्टार्ट कर रहे हैं। तो ये धागा जो है ये अपनी तरफ ले आएंगे आगे की ओर, तो यहाँ हम बुनेंगे उल्टा फंदा, यानी कि आपके एक सार फंदे चलने चाहिए, ये नहीं कि कहीं सीधा बुन दिया कहीं उल्टा। यहाँ सीधे पे ख़त्म हुआ है तो यहाँ पे आगे उल्टा हमारा आएगा। देखिए ऐसे थोड़ा सा इसको टाइट कर लीजिएगा, यहाँ पे ऐसे बुनते जाइए। अब आगे ऐसे ही उल्टे से शुरू किया, सीधा उल्टा। ये मैं सारी गोलाई का यहाँ तक एक बार बुनते हुए पूरा ख़त्म करती हूँ यहाँ तक, फिर मैं आपको एक बार दिखाऊंगी। देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे पहुँचने वाली हूँ, पूरा राउंड पूरा करते हुए ख़त्म करते हुए। ये देखिए इसमें बस एक चीज़ मैंने यहाँ पर आपको बतानी है, बाकी तो आप कर लेंगे, बहुत इजी होता है ये। यहाँ पे ये देखिए हमने यहाँ पे सीधे फंदे से स्टार्ट किया है, तो यहाँ पे फ्रेंड्स उल्टा फंदा आना चाहिए। अब यहाँ पे देखिए ये सीधा मैंने बुन लिया है और लास्ट फंदा हमारा उल्टा आ गया है। अगर आपके पास उल्टा फंदा ना आए तो आप दो का एक कर लीजिए, तो दो का एक कर लेंगे तो आपका उल्टा फंदा जैसे आ जाएगा। बाई चांस आपके पास दो बचे हुए हैं तो आपको उल्टा फंदा चाहिए तो दो का एक उल्टा बुन दीजिए तो आपका उल्टा फंदा आ जाएगा। अब आप दे, आप देख सकते हैं यहाँ पे उल्टा है, यहाँ पे सीधा है, तो ये आपका यहाँ पे मार्कर है। तो अब यहाँ पे देखिए एक सिलाई हमारी यानी कि रो वन जो है पूरा राउंड पूरा होता है, तो एक राउंड यानी कि रो वन हमने कंप्लीट कर लिया। अब मार्कर फिर से इधर करेंगे, फिर नेक्स्ट सिलाई स्टार्ट करेंगे। देखिए ऐसे। तो अब हम इसमें ऐसे ही सिलाइयाँ डालते जाएंगे डालते जाएंगे।
जब तक हमारा बॉर्डर पूरा ना हो जाए। तो ये सेकंड रो जो है ये मैंने स्टार्ट कर दी है। और फ्रेंड्स ये मार्कर आप अपना हमेशा यहाँ रखिए ताकि आपको पता चले कि यहीं से स्टार्ट किया था। तो ये अब मैं राउंड राउंड बनाते जाती हूँ, बनाते जाती हूँ, फिर मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने कितना बॉर्डर बनाया है, सिलाइयाँ पूरी दिखाऊंगी मैं आपको काउंट करके। तो चलिए फ्रेंड्स मैं ये कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स मैंने इसका बॉर्डर बना के कंप्लीट कर लिया है। यहाँ से लेके यहाँ तक मैंने इसमें चौबीस सिलाइयाँ डाली हैं। तो मेरे को ये बॉर्डर जो है ये डबल बनाना है, ऐसे डबल करना है, तो इसलिए मैंने इसमें चौबीस सिलाइयाँ डाली हैं। अगर आपने सिंगल बुनना हो तो बारह या तेरह सिलाइयों में बॉर्डर अच्छा बन जाता है। तो यहाँ पे अब देखिए ये हमारा मार्कर है, यहाँ पे मैंने ये आके ख़त्म किया है। तो अब ये मार्कर उतार देते हैं। तो यहाँ से हम इसका बाइंड ऑफ स्टार्ट करते हैं। ये देखिए एक बुन लिया। आप ऐसे भी उल्टा सीधा बुनते हुए भी बाइंड ऑफ बना सकते हैं। ये देखिए सीधा बुन लिया था मैंने, उल्टा बुन लिया और यहाँ से ऊपर से निकाल देंगे। फिर हम सीधा बुन लेंगे ऐसे और ये ऊपर से निकाल देंगे। थोड़ा लूज़ रखेंगे इनको, बिल्कुल भी टाइट नहीं बनाएंगे, फिर सिलना आगे हमें मुश्किल हो जाएगा। देखिए ऐसे लूज़ लूज़ थोड़ा रखेंगे, टाइट वाला बाइंड ऑफ नहीं बनाएंगे। देखिए ऐसे ऐसे करते हुए एक सीधा बुनते हुए एक उल्टा, जैसे आपका जो फंदा है उसको वैसा ही बुनते हुए आप इसमें से पीछे वाला फंदा निकालते जाएंगे। ऐसे करते जाएंगे तो आपका ये देखिए, अब मैं आपको यहाँ पे दिखाती हूँ, ये देखिए ये बाइंड ऑफ होना स्टार्ट हो गया है। तो ये सारा राउंड में हम बना लेंगे। ये मैं बना लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स मैंने इसका ये सारा बाइंड ऑफ बना लिया है। अब हमारे पास एक फंदा है, तो यहाँ से मैंने धागा भी काट दिया है। इसमें से ऐसे निकाल देंगे फंदे में से धागा, देखिए, और इसको ऐसे बंद कर देंगे। तो ये मैंने धागा काफ़ी बड़ा काटा है क्योंकि ये अंदर को करते हुए हमें सिलना है यहाँ पे, तो इसलिए मैंने धागा काफ़ी बड़ा इसमें निकाला है। तो मैं ये धागा सुई में डाल लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ आपको। सबसे पहले तो हम इसको यहाँ पे अटैच कर लेंगे। ये देखिए ये फंदा है जो हमने सबसे पहले बाइंड ऑफ किया था, तो यहाँ से ये उठाएंगे फंदा ऐसे, और फिर इसी फंदे में जो अभी हमने अभी बाइंड ऑफ किया है उसमें हम डालेंगे। देखिए ऐसे।
पहले तो हम यहाँ से जोड़ लेंगे। ये देखिए ये हमारा बिल्कुल यहाँ पे जुड़ चुका है। अब हम इसको पीछे को करते हुए ऐसे जोड़ेंगे। मैं अभी आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको उल्टा कर लिया है। उल्टी वाली साइड से ऐसे हम सिलेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा सीधा फंदा है, यहीं पे हमने बाइंड ऑफ किया है। यहाँ से इसको ऐसे नीचे लाते हुए देखते हुए कि कहाँ पे ये फंदा शुरू हुआ है, वहीं से हम इसको सिलना स्टार्ट करेंगे ताकि ये साथ साथ रहे। फिर नहीं तो इधर उधर गला हो गया तो बड़ा अजीब लगेगा ये। तो वहीं पे यहाँ पे ये आपको फंदा दिख रहा है कि इसके साथ था ये, वहीं से हमें यहाँ से ऐसे जोड़ना है। और जो धागे होंगे फालतू के वो हम अंदर कर देंगे गांठ लगा के। देखिए ऐसे। अब जितना हमें इधर से लेना है उतना ही उधर से लेना है। एक एक फंदा ऐसे लेते हुए जोड़ते जाएंगे, आगे पीछे नहीं करना है हमें, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा ये सारा। देखिए ऐसे इसको ऐसे आराम से बैठाएंगे टेबल पे या कहीं भी। ये जो ये हमने यहाँ पे फंदे उठाए हैं इनको हम सबको अंदर यहाँ से ऐसे कर देंगे। ये बाहर नहीं दिखना चाहिए गंदा गंदा। देखिए ऐसे इसको हमें अंदर वाली साइड करना है ऐसे। सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप किसी टेबल पे इसको ऐसे बैठा लीजिए, इससे आपका बहुत बढ़िया आएगा। आगे पीछे जैसे ऐसे हो गया आपका तो ये अच्छा नहीं लगेगा, तो इसको ऐसे बैठा के अच्छी तरह से टेबल पे आपको सिलना है। अगर ऐसे बैठा के सिलेंगे तो बहुत बढ़िया आएगा। अगर जैसे मैंने अभी बताया आपको, अगर ऐसे या इधर को जाता हुआ दिखा तो ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। तो सबसे अच्छा तरीका है ऐसे टेबल पर बैठा लीजिए इसको और ऐसे करते हुए इसको सिलते जाइए। यहाँ से ले लीजिए एक टांका इधर से ताकि ये अंदर को हो जाए, और एक हम यहाँ से फंदा ऊपर से ले लेंगे। ऐसे करते हुए इसको पूरा राउंड में अच्छी तरह से सिलेंगे, एक इधर से लेते हुए और एक यहाँ से लेते हुए ऐसे सिलते जाएंगे। तो ये पूरा राउंड में देखिए ऐसे ऐसे आपको पूरा राउंड में सिलना है। ये बहुत बड़ी बड़ी अच्छी तरह यहाँ ऐसे बैठाते हुए। तो ये मैं कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको राउंड में सारा सिलते हुए कंप्लीट कर लिया है। आप देख सकते हैं कि यहाँ से हमने फंदे उठाए थे, वो मैंने सारा अंदर को कर दिया, जैसे मैंने आपको बताया था कि थोड़ा सा नीचे को करते हुए सिलेंगे और इसको ऐसे टेढ़ा मेढ़ा भी नहीं होने देंगे जैसे इधर को जाता हुआ दिखे। आप देख सकते हैं कि बहुत सुंदर दिख रहा है। तो इसका सही तरीका यही है कि आप टेबल पे रख के इसको अच्छी तरह से ऐसे बना के सिलें, ऐसे ऐसे करते सिलते जाएं तो आपका बिल्कुल ये राउंड शेप सही आएगा, परफेक्ट आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको सीधा करके दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैं सीधी साइड से आपको दिखा रही हूँ, जैसे हम इसको पहनेंगे वैसे पूरा। आप देख सकते हैं कि परफेक्ट राउंड शेप इसकी आई है और बॉर्डर बिल्कुल बहुत सुंदर आया है, कोई भी थोड़ा इधर उधर को नहीं है, बिल्कुल सीधा बॉर्डर है। तो ये फ्रेंड्स, ये जो नेक होता है ये पहनने के लिए भी इजी रहता है। आप अपने जब बच्चों का बनाते हैं तो प्रेफर करिए, अगर Round Neck बना रहे हैं तो ये वाला नेक प्रेफर कीजिए, ये ऊपर तक बन जाता है, छाती को भी ढके हुए रहता है, तो ये बढ़िया रहता है। अगर आपको दूसरे वाला Round Neck बनाना है तो आपको ये गहरा रखना पड़ेगा, तो फिर बच्चों को ठंड लगती रहती है उसमें। तो बच्चों के लिए आप ये वाला प्रेफर करेंगे तो ये वाला नेक बहुत बढ़िया रहता है और पहनने भी बच्चों पहनने के लिए भी बच्चों को इजी रहता है। तो ऐसे आप बहुत ज़ोर ज़बरदस्ती बच्चों को पहनाएंगे बहुत दिक्कत आएगी, तो ये वाला इजीली आ जाता है बच्चों को। तो अब आप भी बनाइए, मैंने स्टेप बाय स्टेप सारा बता दिया आपको, बहुत इजी है, बनाइए ये वाला Round Neck. और please subscribe, like and share. Thank you.